हेलो दोस्तों, आप सबका cooking Hix पर स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं masur dal की kadhi बड़ी recipe. आपने कई बार बनाया होगा kadhi recipe, ऐसा नहीं कि आपने पहली बार देख रहा है और बनाया होगा। आपने कई बार बनाए हैं, पर आपने बेसन के बनाए होंगे या फिर और किसी दाल के बनाए होंगे, लेकिन आपने masur dal की kadhi नहीं बनाई होगी। अगर आप एक बार masur dal की kadhi बना लेते हैं तो आप बेसन की kadhi भूल जाएंगे, ये इतना टेस्टी लगती है और बनाना बहुत ही आसान है।
इसके लिए आपको एक कढ़ाई लेनी होगी और इस कढ़ाई में करीब दो चम्मच तेल रखिए, एक छोटी चम्मच मेथी के दाने रखिए, दो लाल मिर्च रखिए, दो तेज़पत्ते रखिए। इन तीनों मसालों को थोड़ा सा कड़कने दीजिए, इनका कलर थोड़ा सा चेंज होने दीजिए। यहाँ पे हम पहले से मसाले तैयार करके रखेंगे। दो चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक छोटी चम्मच हल्दी, मिर्च और थोड़ा सा जीरा मरीच का पाउडर आधे आधे चम्मच। तो इस तरीके से मसाले हम इसी में ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से भुनेंगे करीब पाँच से छः मिनट। मसाले अच्छे से भून जाए, यानी मसाले के ऊपर तेल अच्छे से आ जाए तो समझ जाएंगे कि मसाले अच्छे से भून चुकी है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा आपको बता दें कि masur dal को हम आधा एक घंटा पहले भिगो कर रख दिए थे पानी में और उसे अच्छे से हम ग्राइंड कर लिए हैं मिक्सी जार में। ग्राइंड करने के बाद इसमें हम आधे लीटर करीब पानी मिलाए हैं। तो आपको जितना बनाना हो kadhi उस हिसाब से आप masur dal ले लेंगे। तो यहाँ पे उसमें पानी डाल दिए हैं। जब मसाले अच्छे से भून जाएंगे तो इसके बाद हम इसमें आगे का प्रोसेस चालू करेंगे। तब तक हम इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार। kadhi में आप नमक थोड़ा अपने हिसाब से डालिएगा। kadhi chawal में के साथ खाया जाता है, थोड़ा सा उस हिसाब से आप नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम नमक ऐड कर दिए हैं। मसाले को अच्छे से भुनने देते हैं। ये देखिए जैसे जैसे भून रही है इसके ऊपर तेल तैरना शुरू हो गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसे कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे बिना रुके, इसे हम अच्छे से चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे kadhi के लिए सबसे ज़रूरी होती है दही। तो दही को आप अच्छे से फेंट लीजिए। यहाँ पे करीब दो कप हम दही लिए हैं, इसे अच्छे से फेंट लिए हैं, मेल्ट कर लिए हैं अच्छे से। इसमें हमने बड़ी छान के रखे हुए हैं। बड़ी की recipe हमने ऑलरेडी अपने चैनल पर बना के डाले हुए हैं। अगर आप कहेंगे तो फिर से हम बड़ी की recipe बनाकर आपको बता देंगे कि बड़ी कैसे बनती है। नहीं बनाया है इसमें कि बड़ा बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगी तो आप लोग देखते नहीं हो, स्किप कर देते हो। तो यहाँ पे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। इसके बाद हम इसमें जो masur dal को ग्राइंड किए थे मिक्सी जार में उसे हम डाल देंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा और दो कप पानी ऐड कर देंगे, क्योंकि ये अभी थोड़ा सा पतला दिख रहा होगा। जैसे जैसे हीट होगा इसमें उबाल आएगी, ये थिक हो जाती है, बहुत ज़्यादा मोटा हो जाती है। तो kadhi का जो खाने के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना थोड़ा गाढ़ा या पतला खाते हैं, उस हिसाब से आप पानी इसमें डालेंगे। तो ये देखिए जैसे जैसे इसमें बॉयल आया, उबाल आया है, ये देखिए पहले के मुकाबले ये थोड़ा सा ज़्यादा ग्रेवी हो गया है, मोटा हो गया है। तो इसे हम करीब सात से आठ मिनट तक गैस का हाई फ्लेम करके इसे उबालेंगे। अच्छे से उबालना है ताकि मसूर दाल अच्छे से कुक हो जाए, बाकी के जो मसाले हैं वो भी कुक हो जाए। यहाँ पे दही में हमने बड़ी को डाल दिया है, अच्छे से दही को ऑब्जर्व कर दिया है बड़ी ने, और ये थोड़ा सा इसमें खट्टापन टेस्ट आ जाता है। जब खाएंगे कढ़ी के साथ बड़ी तो उसका अलग ही एक टेस्ट आती है, आप ऐसा करके देखिएगा। तो उबाल आने के बाद हमने इसमें करीब बड़ी मिक्स कर दिए हैं अच्छे से। थोड़ा सा इसे हम डेकोरेट कर देंगे अच्छे के लिए, देखने के लिए। बस आपकी करी तैयार है। आप इसे kadhi chawal के साथ सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। रोटी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। मन चाहे kadhi chawal खाइए, kadhi chawal तो सबकी फेवरेट होती है। तो इस ठंडी में गर्मा गर्म kadhi chawal खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। आपने कभी बनाया है तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो आप लाइक बटन दबाइएगा। कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा कि आपने खाया है या नहीं खाया है मसूर दाल की करी। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सबको एक बार फिर से bye bye, take care, thanks for watch.